नमस्कार, the PK Times में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आरती शर्मा। हर देश का लक्ष्य अपने लोगों के स्तर, जीवन स्तर को सुधारने के लिए अशिक्षा, बेरोजगारी और गरीबी को मिटाना है और budget ये जो लक्ष्य है, इन लक्ष्यों को पूरा करने के लिए सरकार की मदद करता है। हाल ही में बुधवार को केंद्र सरकार द्वारा budget पेश किया गया, लेकिन अब सबकी निगाहें राजस्थान सरकार द्वारा पेश किए जाने वाले आगामी budget पर है और ये budget 10 फरवरी को पेश किया जाएगा और जिससे काफ़ी लोगों को उम्मीदें भी है। इस वक्त the PK Times की टीम बाड़मेर जिले के चौहटन में मौजूद है और यहाँ पर हम लोगों की राय जानते हैं कि आखिर उनको इस budget से क्या-क्या उम्मीदें हैं। नमस्कार सर।
नमस्कार मैडम, आपका स्वागत है चौहटन में। मैडम, केंद्र सरकार द्वारा जो पारित किया गया budget 2014 के अंदर मोदी जी ने एक नारा दिया था कि बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार। तो इन्होंने लगातार नौ साल में ये लोग budget ही budget दिए जा रहे हैं। इनको महंगाई जो पेट्रोल और डीजल के जो भाव थे पैंसठ रुपये, उस टाइम डॉलर की रेट थी डेढ़ सौ रुपये, तो भी पैंसठ में। अब डॉलर की रेट अस्सी और नब्बे के बीच में है और इन्होंने पेट्रोल डीजल को पहुंचा दिया सौ के पार। उस टाइम गैस के जो आम आदमी के लिए गैस बहुत ज़रूरी है, रसोई गैस, उसके भाव उस टाइम थे चार सौ रुपये, साढ़े तीन सौ रुपये, अब ये लेके गए हज़ार रुपये से ऊपर। महंगाई की में आप देख लो मैडम, एक आम गरीब का जीना बहुत ही दुर्लभ हो गया है। एक गरीब आदमी पूरे दिन मेहनत करके पाँच सौ रुपये कमाता है तो वापस घर तक नहीं पहुंचता है। ये हालात इन्होंने करके रख दिए है। अब भी कह रही हैं कि लोग ऐसा महसूस कर रहे हैं, लोग क्या अच्छा महसूस कर रहे हैं। मैंने तो ऐसा इनके budget में क्या दिया, मेरे को तो ऐसा कुछ लगा नहीं कि भाई एक आम आदमी, एक गरीब को राहत देने के लिए इन्होंने कोई budget दिया हो।
लेकिन अब आपको राजस्थान सरकार से क्या उम्मीद है?
मैडम, राजस्थान सरकार ने पचास यूनिट तक तो घरेलू बिजली फ्री है, किसानों को जो ऋण है बिना ब्याज दिया जा रहा है मैडम। और जो राजस्थान सरकार जो भी इन राजस्थान सरकार का जो भी budget आया है वो बिल्कुल जनता के हित में आया है। चाहे आप किसान का ले लो, चाहे व्यापारी का ले लो, आम एक गरीब का ले लो। गरीब के लिए तो मैडम पहले तो एक आदमी जब चाहता था कि मैं बीमार पड़ जाऊंगा तो मेरे पास पैसे नहीं है, मैं एक मुख्यमंत्री जी ने एक चिरंजीवी योजना लाई है जिसमें दस लाख तक का इलाज फ्री है, एवं उसके साथ खुदा भगवान नहीं करे यदि दुर्घटना हो जाती है तो पाँच लाख का उसका बीमा भी उसके साथ में फ्री है। तो वो बिल्कुल श्योर मैडम, एक दस रुपये हमारे जो इनके हॉस्पिटल जब जाता था उसके दस रुपये उसके रसीद के लेते थे, वो भी फ्री है।
एडमिट हो बीस रुपये का, वो भी फ्री है। आप हॉस्पिटल जाओ, अपना एक आधार कार्ड लेके जाओ और सारा इलाज उसका फ्री है, चाहे कितना भी बड़ा उसका इलाज है, वो इलाज बिल्कुल फ्री है।
तो आपको क्या लगता है इस बार भी जो सरकार की ओर से budget पेश किया जाएगा वो भी अच्छा ही होगा?
बिल्कुल अच्छा होगा, बिल्कुल युवाओं के हित में होगा, गरीबों के हित में होगा, आम आदमी के हित में होगा।
हम्म।
और हम भी चाहते हैं कि हमारे चौहटन के लिए बहुत कुछ मिलने वाला है।
जी, चूँकि budget पेश होने वाला है तो चौहटन से क्या क्या उम्मीदें हैं कि यहाँ पर किस तरह की, की सुविधाएं होनी चाहिए?
चौहटन मैडम पिछले budget में भी बहुत कुछ हुआ। यहाँ हॉस्पिटल में एसडीएस दिया, ट्रॉमा सेंटर दिया। इसके अलावा यहाँ एक हमारे पवित्र मठ है, दो हज़ार चौबीस में सोइयों का मेला है, उसके लिए सौ करोड़ रुपए मुख्यमंत्री जी ने दिए।
हम्म।
और ये जो आने वाला budget है ये युवाओं, महिलाओं और किसानों को समर्पित होगा, बहुत अच्छा होगा। जैसा आज तक किसी सरकार ने नहीं पेश किया वो ashokghlot जी पेश करेंगे।
फिर भी वो कौन से डेवलपमेंट है जो आप अभी भी budget में चाहते हैं कि वो हो चौहटन के लिए, आपके ज़िले के लिए?
चौहटन के लिए तो अब मैडम वैसे देखा जाए तो कुछ, हालांकि यहाँ डॉक्टरों के पद रिक्त है, वो पद भरे जाए। बाकी शिक्षा के क्षेत्र में बहुत गुंजाइशें हैं, कॉलेज है वहाँ पद रिक्त है, तो इसमें सारा कुछ होगा, अच्छा होगा,
हम्म। तो कहीं ना कहीं गुंजाइश भी नज़र आ रही है आपको कि ये budget अच्छा होने वाला है।
बिल्कुल बिल्कुल अच्छा होने वाला।
जी, आप बताइए आपको क्या उम्मीदें हैं इस budget से?
मैडम, ये राजस्थान सरकार का जो budget हो रहा है ये हमारे राजस्थान के लिए बहुत शानदार budget होने वाला है, क्योंकि ये budget किसानों पर निर्भर होगा। मुझे ये मालूम है किसान, किसान कौम के अलावा ये budget नहीं होना है। किसान कमाता है तो व्यापारी खाते हैं, पत्रकार खाते हैं, अधिकारी खाते हैं, नेता गौड़ खाते हैं। किसान अगर नहीं खेत में कोई अन्न उपजाएंगे तो नहीं, किस, ये किसानों के हित में होगा। और विद्यार्थियों के लिए जो बार बार पेपर लीक हो रहे हैं इसके पर एक योजना बनेगी और ये शानदार मुख्यमंत्री का budget होगा, मुझे ऐसी अनुमान है।
तो लगता है कि पिछले से बेहतर होगा?
इससे शानदार होगा, क्योंकि चुनावी टाइम है, शानदार होगा और धरातल पर काम भी होगा, ऐसा budget होगा।
जी। हम्म। जी। आ, क्या लगता है कि इस budget पर एक चुनाव का भी असर हो सकता है क्योंकि विधानसभा चुनाव भी पास में है?
धन्यवाद मैडम। जिस समय राजस्थान में यह सरकार आ रही थी या आनी थी और जब 2018 के चुनाव विधानसभा के हुए तब इस सरकार ने किसानों से वायदे किए थे कि 10 दिन में आपका कर्जा माफ़ कर देंगे, लेकिन आज तक किसी के किसान का कर्जा माफ़ नहीं कर पाई ये सरकार। इस सरकार ने युवाओं से वादा किया था कि सरकार आते ही हर युवा को बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा, लेकिन आज तक किसी भी युवा को बेरोजगारी भत्ता नहीं दिया गया। ऐसी अकर्मण्य सरकार राजस्थान में बैठी है। युवाओं के हितों के साथ कुठाराघात, किसानों के हितों के साथ कुठाराघात, और कहते हैं कि बिजली 50 यूनिट कम की है, लेकिन मैं माननीय को बताना चाहता हूं, बंधु को बताना चाहता हूं कि आपने बिजली की यूनिट 50 यूनिट तक कम की है, लेकिन 51 होते ही आप क्या करते हो, क्या दर लगती है, क्या किसान मार झेलता है, वो आप नहीं जानते, क्योंकि आप नेता और व्यवसायी हैं। और बा-, बात रही चौहटन की, तो मैडम पिछले वसुंधरा सरकार के द्वारा हमारे चौहटन में गवर्नमेंट कॉलेज घोषित किया गया था, जिसकी घोषणा की गई थी और उसका काम भी शुरू हो गया था। लेकिन इस सरकार की अकर्मण्यता को देखिए, आज चार साल बीत जाने के बाद भी वो बिल्डिंग पूरी नहीं हुई है। आज कॉलेज जो कि सीमा क्षेत्र में विद्यार्थियों की शिक्षा के लिए अति अनिवार्य और ज़रूरी है, और उसमें शिक्षक नाम मात्र के तीन शिक्षक हैं। सभी अन्य जो विषय हैं उन पर न तो कोई लेक्चरर है, न ही चिकित्सालय में डॉक्टर हैं, न ही शिक्षा के केंद्रों विद्यालयों में शिक्षक हैं, और इस प्रकार से हर तरह से अकर्मण्य सरकार और अकर्मण्य सरकार के कार्यक्रम दिख रहे हैं।
तो, तो जो आगामी 10 फरवरी को जो budget पेश होने वाला है उसमें आप क्या चाहते हैं, चौहटन के लिए क्या होना चाहिए, किस तरह का डेवलपमेंट होना चाहिए?
जनता को अनेक उम्मीदें हैं और ये उम्मीदें 2018 से में बंधी थी, लेकिन उन उम्मीदों को पूरा करने में ये सरकार पूर्ण रूप से नाकाम रही है।
तो आइए अब इनसे भी जानते हैं, एक मिली-जुली जो यहाँ पर है प्रतिक्रिया देखने को मिल रही है, इनसे भी जानते हैं कि आपको क्या उम्मीद है इस बार के बजट से।
उम्मीद तो मैडम वहाँ से की जाती है जहाँ पर कुछ आशा हो। ये कांग्रेस की निकम्मी और निठल्ली सरकार पिछले जब से सत्ता में आई है केवल अपने सरकार को बचाने में लगी है। अगर अपना यहाँ जाके विद्यालयों की स्थिति पता करेंगे तो उन्होंने सीनियर सेकेंडरी विद्यालयों की घोषणा कर दी है, पर वास्तव स्थिति ये है, आप चौहटन ब्लॉक के किसी भी विद्यालय में जाकर के पता कीजिए कि वो थर्ड ग्रेड टीचर अथवा जो विद्यालय सहायक लगा रखे उनके भरोसे सीनियर सेकेंडरी विद्यालय चला रहे हैं। अगर अपन चौहटन के सीनियर सेकेंडरी स्कूल की बात करेंगे तो कभी ऐसी स्थिति थी कि जहाँ हज़ार से बारह सौ बच्चे हर वर्ष यहाँ से पढ़ के जाते थे। आज स्थिति ये है कि वहाँ मुश्किल से आपको पचास बच्चे भी नहीं मिलेंगे। तो शिक्षा के अगर दृष्टिकोण से कहेंगे तो ये सरकार पूर्ण रूप से फेल है। सड़कों की जगह जगह बने हुए गड्ढे, और सबसे बड़ा दुखद बात तो कल विधानसभा के अंदर शिव विधानसभा के कांग्रेस के एक वरिष्ठ विधायक अमीन खान का यह कहना है कि केवल शिव ब्लॉक के अंदर 800 शिक्षकों के पद रिक्त पड़े। इससे घटिया बात क्या होगी? पेपर हर जगह लीक है। जब विश्व के अंदर भारत की छवि बनाने को लेकर के जी ट्वेंटी का सम्मेलन जोधपुर के अंदर हो रहा है और दिन दहाड़े अपराधियों के द्वारा सड़क के ऊपर अगर हत्या की जा रही है तो ऐसी निकम्मी निकम्मी और निठल्ली सरकार से क्या उम्मीद की जा सकती है?
जी, तो लगातार यहाँ पर हम लोगों की राय जानने की कोशिश कर रहे हैं कि किस तरीके के बजट से उन्हें उम्मीदें हैं और क्या बजट में उन्हें लगता है कि चौहटन के लिए कुछ अच्छा हो सकता है। यहाँ पर मिली-जुली जो प्रतिक्रिया है वो देखने को मिली है, लेकिन हम आपको बता दें कि 10 फरवरी को राजस्थान सरकार द्वारा बजट पेश किया जाएगा और देखना होगा कि आखिर इस बजट में क्या-क्या लोगों के लिए होता है। हालांकि ये भी बताया जा रहा है कि इस बजट में महिलाओं, युवाओं और खिलाड़ियों के लिए एक नई जो योजना है, जो नई जो कार्यक्रम है वो आ सकते हैं। तो अब देखते हैं 10 फरवरी को किस तरह से लोग जो है इस बजट से खुश होते हैं। तो कैमरा पर्सन भरत शर्मा के साथ reporter Aarti Sharma, the PK Times.